Resources यानी कि संसाधन। क्या होते हैं संसाधन, क्या होते हैं Resources, कितने प्रकार के होते हैं और उनको डिस्क्राइब करने के लिए जो वर्ड यूज होते हैं, जो टर्म्स यूज होते हैं, उनका मतलब क्या है, ये आप इस वीडियो में जानेंगे। Dear students, I am going to explain chapter 1 resources from class 8th geography subject. आप इस वीडियो को एंड तक देखिए तो आपको ये पूरा लेसन समझने में बहुत बहुत इजी हो जाएगा। I am sure of that. जो फर्स्ट टर्म है मैं जो एक्सप्लेन कर रही हूँ वो है यूटिलिटी। यूटिलिटी क्या होता है? आज सबस्टेंस, कोई भी ऐसा सबस्टेंस यूटिलिटी रखता है, उसमें यूटिलिटी होती है। If it can be used in any possible way to satisfy our needs, जो हमारी जरूरत को पूरा करने की संभावना रखता हो, वो सारी की चीज़ें, वो सब उसकी जो क्वालिटी होती है वो कहलाती है utility. Value of a substance क्या होती है? Worth of a substance assessed on the basis of utility. कौन सी चीज़ हमारे कितने काम की है, इससे उसकी यूटिलिटी को देखते हुए, उसके यूज को देखते हुए वो हमारी जरूरत को कितना पूरा कर सकती है, तो उसकी वैल्यू को आंका जाता है, तो उसे कहते हैं उस चीज़ की वैल्यू। पेटेंट क्या है? It apply to the exclusive right over an idea और इन्वेंशन। अगर आपका कोई आविष्कार है, आपका कोई नया आइडिया है और आप उसका पेटेंट कराते हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि उस पर आपका पूरा अधिकार है, अब उसे और कोई यूज नहीं कर सकता आपकी परमिशन के बिना, तो उसे कहते हैं पेटेंट। रिसोर्स क्या है? Any substance having utility in any way is a resource. कोई भी सबस्टेंस जिसकी कुछ उपयोगिता है, कुछ उसकी, आ, उसका कोई यूज है आपके लिए, तो वो रिसोर्स कहलाता है। Technology, the application of the latest knowledge and skills in doing और मेकिंग थिंग्स। किसी भी चीज़ को बनाने में या कुछ भी करने में जो आप लेटेस्ट नॉलेज का प्रयोग कर रहे हैं, लेटेस्ट स्किल का प्रयोग कर रहे हैं, वो कहलाती है technology. Natural resource, natural resources are those that are taken from nature. वो नेचुरल रिसोर्स कहलाते हैं जो हम नेचर से लेते हैं, जैसे कि एयर है, वाटर है, ये नेचुरल Resources हैं। Actual resources, an actual resource is one which is use currently and whose quantity is known. Actual resource वो है जिसे हम यूज कर रहे हैं एक्चुअली में अब, और जिसकी क्वांटिटी हमें पता है कि ये इतनी मात्रा में है, तो वो एक्चुअल रिसोर्स है।
Potential resource. A potential resource is one whose utility is now is not known at present, जिसकी उपयोगिता हमें नहीं पता, क्या यूज होगा नहीं पता, और is not use despite having utility, या अगर पता भी है लेकिन उसे फिर भी यूज नहीं किया जा रहा है। Instead it may be useful at some time in the future, लेकिन हो सकता है आने वाले समय में हमारे किसी काम आ जाए, तो वो कहलाता है पोटेंशियल रिसोर्स। जैसे कि लद्दाख में यूरेनियम मिला है, अभी उसे यूज नहीं कर रहे हैं, लेकिन फ्यूचर यूरेनियम यूज तो होता है, न्यूक्लियर रिएक्टर में यूज होता है, लेकिन आने वाले समय में यूज किया जा सकता है, तो वो पोटेंशियल रिसोर्स है। अबायोटिक रिसोर्स, अबायोटिक तो कहते ही उसे हैं जो नॉन लिविंग होता है। And abiotic resource is a non living resource, जैसे कि सॉइल है, मिट्टी है, रॉक चट्टाने हैं और मिनरल्स हैं। अब बायोटिक रिसोर्स वो होते हैं जो लिविंग होते हैं। Abiotic resource is a living resource, जैसे कि प्लांट्स और एनिमल्स हैं। Renewable resource, renewal renew word से बना है, जिसे आप दोबारा से नया बना लें। A renewable resource can be use without any risk of its ending up. हमें उसमें ये डर नहीं रहता कि खत्म हो जाएगा। जैसे हवा है, एयर है, कितना भी गहरी सांस लो, कितनी भी यूज करो, खत्म ही नहीं होती है। Because they exist in unlimited quantity, क्योंकि उनकी क्वांटिटी की कोई सीमा ही नहीं है। जैसे कि सोइल है, विंड है, मिट्टी सारी जगह ही है, तो ये सारे रिन्यूएबल रिसोर्स हैं। Non renewable resources, a non renewable resource is one which is present in limited quantity, जिसकी क्वांटिटी सीमित हो। जैसे कि कोयला है, पेट्रोलियम है, तो वो ख़त्म हो जाएगी मात्रा, तो फिर ये नहीं होंगे, और इसीलिए उनको नॉन रिन्यूएबल Resources कहते हैं। Ubiquitous resource, a ubiquitous resource is one that is found everywhere, जो सब जगह मिले, जैसे कि एयर, एयर सब जगह है, वो यूबिक्यूशस रिसोर्स है। Localised resource, a resource that is found only in certain parts of the world, जो दुनिया के किसी केवल कुछ हिस्सों में मिले, not everywhere, सब जगह ना मिले, वो लोकलाइज रिसोर्स है। जैसे कि कॉपर है, आयरन है, और भी वो जितनी भी चीज़ें हैं, गोल्ड है या पेट्रोलियम है। पेट्रोलियम के कुएं अब आप जानते हैं कि जो आ, सऊदी अरब वगैरह ये कंट्रीज हैं, कुवैत है, वहाँ पे है। अब हमारे उत्तराखंड में तो नहीं है, यूपी में नहीं है, दिल्ली में नहीं है। तो जो चीज़ें किसी एक पर्टिकुलर जगह पे मिलती हैं वो लोकलाइज रिसोर्स कहलाते हैं।
ह्यूमन मेड रिसोर्स, जिन्हें मनुष्य ने बनाया, यानी कि man made resources invented by human being, जिसे आदमी ने इन्वेंट किया बाय यूजिंग their intelligence, अपनी बुद्धि का प्रयोग करके, वो कहलाते हैं ह्यूमन मेड Resources. जैसे आपका टेलीविज़न है, इलेक्ट्रिसिटी है, इलेक्ट्रिसिटी मैन मेड है, तो ये सारे के सारे ह्यूमन मेड Resources में आते हैं। ह्यूमन Resources, आदमी खुद एक रिसोर्स है। A human being who can contribute to his family, कोई भी व्यक्ति है वो अपनी फैमिली के लिए हेल्प करता है, सोसाइटी के लिए, इकोनॉमी के लिए, वो ह्यूमन रिसोर्स कहलाता है। ह्यूमन रिसोर्स की वैल्यू ऐड हो जाती है जब आप उस पर मनी खर्च करते हैं, जैसे उसकी, उसको एजुकेशन दें, उसको कोई टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करवाएं, तो इससे उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। Human resource development, human resource development refers to the improvement of people's skill. जो आदमी की स्किल है उसका डेवलपमेंट होता है, so that they become more useful, वो और ज़्यादा यूजफुल हो जाते हैं। मान लीजिए मैं एग्जांपल देती हूँ, आपको कंप्यूटर प्रोग्रामिंग आती है, दूसरे को नहीं आती है, उसे पता ही नहीं चलता कि कंप्यूटर में क्या कोड है, क्या चल रहा है। तो जिसको आता है वो ज़्यादा वैल्यूबल है ना, उसकी वैल्यू ज़्यादा है, तो वो उसका डेवलपमेंट हो चुका है। Then before and are a better resource, और वो बेटर रिसोर्स बन जाता है। रिसोर्स क्या होता है? जो आपको किसी भी प्रकार से जिसकी यूटिलिटी ज़्यादा हो। The stock of resource, resource का भंडार, the amount of resource available for use is called is stock. जो भी कोई स्टॉक है उसका कितना भंडार है, वो हमारे कितनी बड़ी मात्रा में है, वो उसका स्टॉक कहलाता है। रिसोर्स कंजर्वेशन, रिसोर्स कंजर्वेशन यानी कि संचय करना उसका, is the concept of using resources carefully, यानी कि जो भी रिसोर्स हैं उनको बड़ी सावधानी से यूज़ करें, बुद्धिमानी से यूज़ करें, so that they do not end up quickly, ताकि वो जल्दी से ख़त्म ना हो। सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि जो वो डेवलपमेंट जो हमेशा चले। It is the concept of using resources in a balanced way. Balance का मतलब एक उचित तरीके से हम यूज़ करें Resources को, so that our purpose is solve, हमारा काम भी बन जाए, as well as they are also conserve for the future, और फ्यूचर के लिए भी उनका संचय हो जाए, वो बने रहें। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, ज़रूर आएगी। आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.